प्रणामों के बाद जहां यूनाइटेड किंग्डेम के समर्थकों ने जश्ट मनाया वही स्वतंतरता के समर्थों को ने अपनी हार मान ली United Kingdom के समर्थख अलस्टर डर्लिंग ने कहा कि Scotland के लोगों ने सकरात्मक सोच का प्रचे देते वे विभाजन की जगा एकता को तरजीह दी है वही Scotland की स्वतंतरता के समर्थख Alex Salmond ने हार को स्विकार करते वे राश्टर की एकता की अप्पील की उन्होंने कहा कि जन्वस संग्रास में भारी मतदान से लोगतंतर को मजबूती मिली है Today is a momentous result for Scotland and also for the United Kingdom as a whole By confirming our place within the union we have reaffirmed all that we have in common and the bonds that tie us together Let them never be broken A turnout of 86% is one of the highest in the democratic world for any election or any referendum in history This has been a triumph for the democratic process and for participation in politics Secondly, the unionist parties made vows late in the campaign to devolve more powers to Scotland Scotland will expect these to be honored in rapid course United Kingdom के प्रदान मंसरी डेविट कैमरून ने खुशी जाहिर करते हुए कहा कि रेश एक रहेगा उन्होंने कहा कि स्कॉटलेंड को और अधिक शक्तियां दिये जाने के वायदे को पूरा किया जाएगा प्रदान मंसरी ने ये भी माना कि इंग्लेंड, वेल्स और उत्रे आयलेंड के लोगों को भी अपने मान लेत तै करने का और अधिकार मिलना चाहिए स्कॉटलेंड के जन्म संग्रह के प्रडामों से उमीद की जा रही है कि संग्हे धाचे वाली युनाइटेड किंग्डम में विकेंजी करन को पढ़ावा मिलेगा हाला कि युनाइटेड किंग्डम में बहुत से लोग स्कॉटलेंड की स्वतंतरता के मुद्धे को लेकर आशांकित भी नसर आए यदि यह ऐसा होता तो युके को अपना करीब एक तिहाई शेत्र गवाना परता इस दोरान अर्थवयस्ता को लेकर भी काफी बहस हुई कि सतंतर स्कॉटलेंड कौन सी मुद्धा इस्तेमाल करेगा या वो यूरोपियन यूनियन में शामिल हो जाएगा हाला कि परणाम आ गए हैं और स्कॉटलेंड को और शक्तियां देने की कवाय शुरू की जा रही है स्कॉर्टलेंड की संसत को और शक्तियां देने की समय सराणी पर सहमती बन गई है लेकिन इस पर राजनीतिक मद्भेद भी है और अगले साल मई में आमचुरा होने के बाद हालाद बदल भी सकते हैं न्यूस नाइट डेस्क डीडी न्यूस